दोस्तों, आरती का छोटू वापस से आ चुका है। आरती के पास आरती होली में काफ़ी ज़्यादा रो रही थी। छोटू को ये दर्द देखा नहीं गया। छोटू इच्छाधारी सांप बनके आरती के घर पे आ चुका है। आरती को जैसे ही पता चला ये सांप छोटू है तो बहुत ही ज़्यादा खुश हुई और काफ़ी वहाँ पे भीड़ लग चुकी थी। उस भीड़ को भगा दिया, बोला कि ये मेरा छोटू है, इसको मैं कभी नहीं छोड़ूंगी और ना ही इसको मारने दूंगी। अब गांव के लोग काफ़ी ज़्यादा लड़ झगड़ रहे थे कि ये सांप को अपने घर पे क्यों रखती हो, ये सांप से काफ़ी ज़्यादा खतरा है, ये छोटू तुम्हारा नहीं है। लेकिन आरती कोई की बात नहीं मान रही थी। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस Anand bro यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अगर आप लोग भी Aarti Chhotu Prem kahani की वीडियो हर लगातार देखते हो तो आपको ये वीडियो जरूर से देखना चाहिए। इस वीडियो में आपको बताएं कि छोटू सांप बन के कैसे क्या आरती से मिलने के लिए आया और आरती कितना ज़्यादा खुश है छोटू को देखने के बाद। होली में काफी ज्यादा धमाका करने वाली है। आरती काफी ज्यादा खुश हुई है छोटू को देखने के बाद और होली में काफी ज्यादा अच्छे से धमाका करने वाली है आरती छोटू के साथ। अब कैसे क्या होगा सारा कुछ आप इस वीडियो में देखिए। और दोस्तों आप सभी को Anand bro टीम की तरफ से हैप्पी होली। आपकी होली अच्छे से गुजरे, आपका परिवार होली वगैरह अच्छे से मनाए। दोस्तों आरती छोटू की याद करते करते इतना ज्यादा बीमार पड़ चुकी थी। आरती की इतनी ज्यादा तबीयत खराब हो चुकी थी कि पिछले साल छोटू होली में था, होली में रंग लगाने के लिए हमारे घर पे आया था। क्या खुशियां थी, क्या अच्छा था। दोस्तों बीती बातें सभी को याद आने लगती है। जब कोई नहीं इंसान रहता है दुनिया में तब उसकी याद काफ़ी ज़्यादा आती है पर्व त्योहारों में। हालांकि आरती छोटू तो प्यार करते थे तो उनको तो काफ़ी ज़्यादा याद आती होंगी। तो आरती को काफ़ी ज़्यादा छोटू की याद आ रही थी तो काफ़ी ज़्यादा बीमार पड़ चुकी थी और ऐसा में छोटू से ये आरती का दुख देखा नहीं गया। आरती से मिलने के लिए छोटू सांप का रूप धर के शाम को आरती के घर पे आ गया और शाम को जैसे ही लोगों को पता चला आरती के घर वालों के, आरती के घर में जितने भी लोग रहते हैं, मन्नू और आरती के पिताजी, आरती की माताजी, उन लोगों को पता चला कि सांप आया है और आरती के पास वो लेटा हुआ था। तो आरती के पास लेटा देखकर उन लोगों को पता चल चुका कि ये शायद छोटू ही होगा। छोटू उसके बाद छोटू जैसे ही छोटू छोटू गांव उनके घर के लोग बोलने लगे, आरती के घर के लोग छोटू छोटू आवाज़ देने लगे तो वो सांप इधर से उधर उछलने लगा था तो जान गए कि ये छोटू है। फिर उसके बाद वह सुबह को वहीं पे रुका, आरती के ही पास रहा। उसके बाद सुबह को उसको खाना वगैरह खिलाया गया, खीर वगैरह, दूध वगैरह आरती ने उसको अपने हाथों से पिलाया और आरती का तबीयत अचानक से ठीक हो गया। आरती काफ़ी ज़्यादा हंसने बोलने लगी लोगों से। और दोस्तों आरती का अचानक से तबीयत अच्छा हो गया, आरती अच्छे से बोलने लगी। आरती का पहले जब छोटू की याद कर रही थी तो छोटू को देखा नहीं था तो काफ़ी ज़्यादा तबीयत खराब थी। जैसे ही सांप का रूप आरती को पता चला कि छोटू सांप के रूप में हमसे मिलने के लिए आया है होली में, तो आरती को काफ़ी अच्छा लगा और जैसे भी तैसे करके गांव के लोगों को पता चला तो गांव के लोग इतना ज़्यादा हरामी होते हैं, आप लोगों को भी पता होगा। गांव के लोगों ने पुलिस को खबर किया और रेस्क्यू टीम को बताया गया कि सांप उनके घर में निकला हुआ है, उसको पकड़ लीजिए। तो रेस्क्यू टीम वाले भी वहां पे आए और आरती को छोटू से अलग करने के लिए साजिश करने लगे। आरती ने काफ़ी ज़्यादा मना किया रेस्क्यू टीम वालों को कि छोटू को हमारे मत छूना, मत छेड़िए, मत उसको भगाइए, लेकिन रेस्क्यू टीम वाले माने नहीं।
Are
आरती को छोटू से अलग कर दिया। हालांकि आरती के छोटू को लोगों के मुताबिक दोस्तों, लोगों का इतना ज़्यादा आरती के ऊपर प्यार सपोर्ट है, तो लोगों ने बताया कि आरती का छोटू वापस किया जाए और रेस्क्यू टीम वालों ने आरती के छोटू को वापस कर दिया। हालांकि बताया कि इससे कोई भी खतरा वगैरह नहीं है, लेकिन गांव के लोग आरती के बोल रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा खतरा है, सांप से खतरा होता है, भला कोई सांप किसी का रूप धारण कर सकता है, ये बात गलत है, ये कर सकता है। और दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, जो आरती के घर में सांप निकला हुआ है ये क्या छोटू है, सच में ये छोटू है?
है।
अगर छोटू है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। हमारे चैनल पर इसी तरह से रिलेटेड वीडियोस आते रहते हैं और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जो स्क्रीन पे वीडियो नजर आ रहा है ये बहुत ही अच्छा वीडियो है। अगर आप लोग यूट्यूब पे वीडियो बनाते हो तो इस वीडियो को जरूर से देखें। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब ले जय हिंद, वंदे मातरम।